हेलो गाइस, मेरा नाम अनुप है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं Anup guptaa. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार Pinterest के ऊपर पिन्स के लिए keyword research कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Pinterest के ऊपर keyword research करने से पहले आपको दो चीज़ों का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। पहला, आपको पिन किसके ऊपर बनानी है। आप जिस चीज़ के ऊपर पिन बनाएंगे उसी पिन से रिलेटेड ही आपको ब्लॉग के ऊपर टॉपिक लिखना होगा। तो इसका बेनिफिट क्या होगा, आप देखो दोनों का कॉम्बो अच्छे से सिंक्रोनाइजेशन कर लेंगे, दोनों को अच्छे तरीके से ही डिजाइन करेंगे। मतलब मैंने, अ, योगा के ऊपर एक पिन बनाई है और मेरे ब्लॉग के ऊपर टॉपिक भी योगा के ऊपर है। तो इससे क्या होगा, जब आपके Pinterest के पिन के ऊपर इंप्रेशंस आएंगे और लोगों को वो आपकी पिन पसंद आएगी तो वह उसका क्या करेंगे, उस पिन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे वो पिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो कहाँ पर रूट हो जाएंगे, आपके ब्लॉग के टॉपिक के ऊपर। ठीक है, आपने जिस जिससे रिलेटेड पिन बनाई है अगर वही आपका ब्लॉग टॉपिक होगा तो आपके ब्लॉग के ऊपर अच्छा खासा एंगेजमेंट आएगा और आपका ब्लॉग का, अ, अच्छा खासा इंप्रेशंस बनेंगे और आपके ब्लॉग के ऊपर अच्छा खासा लोगों का, अ, टाइम भी बीतेगा उसके ऊपर, मतलब काफ़ी समय तक वह उसके ऊपर व्यतीत करेंगे। तो इससे क्या होगा, आपका बाउंस रेट भी इंक्रीज नहीं होगा। तो इसलिए आपको इन दोनों का सिंक्रोनाइजेशन बैठाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, Pinterest के ऊपर keyword research कैसे करते हैं वह आपको बताते हैं। तो Pinterest के ऊपर keyword research करने से पहले आपको Pinterest को ओपन कर लेना है। ठीक है, और Pinterest को ओपन करने के बाद आप जिससे भी रिलेटेड पिन बना रहे हैं उसका जो टॉपिक है उसको क्या कर ले, एक बार सर्च के अंदर डाल लें। ठीक है, हम Pinterest की मदद से आपको बताएंगे कैसे करना है। तो Pinterest में क्या करना है, आपको टॉपिक डाल देना है। जैसे आपको योगा से रिलेटेड कोई पिन बनानी है तो आप यहाँ पर क्या टाइप कर देंगे, योगा। ठीक है, फिर एंटर के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब बात आती है कि मुझे क्या योगा का यूज करना चाहिए अपना मतलब टॉपिक लिखने के लिए। तो हाँ गाइस, आप योगा का यूज कर सकते हैं, बट योगा एक शॉर्ट टर्म कीवर्ड है। ठीक है, योगा क्या है, शॉर्ट टर्म कीवर्ड है, परंतु आपको क्या चाहिए, लॉन्ग टेल कीवर्ड, क्योंकि शॉर्ट टर्म कीवर्ड के अंदर ना ही हमारा ब्लॉग ना ही हमारे Pinterest की पिन रैंक करती है। हम जितना ज़्यादा लॉन्ग टर्म कीवर्ड लेंगे उतना ही हमारे चांसेस क्या बन जाएंगे पिन्स के रैंक करने के लिए। तो आपको क्या करना चाहिए, लॉन्ग टेल कीवर्ड का यूज़ करना चाहिए। अब लॉन्ग टेल कीवर्ड कैसे बनाए, तो आपको यहाँ पर बहुत सारे आइडियाज़ मिल रहे होंगे, दिख रहा है ना यहाँ पर सारे ये लाइन लगे हुए हैं, ये सभी के आइडियाज़। तो आप इन आइडियाज़ की मदद से क्या कर सकते हैं, लॉन्ग टेल कीवर्ड बना सकते हैं। जैसे कि मैं इसको क्लिक कर देता हूँ तो मेरे पास कीवर्ड क्या बन चुका है, योगा पोजेस फॉर बिगिनर। ठीक है, ये एक लॉन्ग टेल कीवर्ड हो गया। अगर आप और ज़्यादा लॉन्ग बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्या कर देंगे, यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ गए। जैसे मैं मेडिटेशन वाला यूज़ कर लेता हूँ तो ये क्या बन चुका है, मेरा एक लॉन्ग टेल कीवर्ड बन चुका है, yoga poses for beginner meditation. इसका मतलब क्या है, अगर मैं इस कीवर्ड के ऊपर काम करता हूं तो मेरी पिन के क्या हो जाएंगे, रैंक होने के चांस बन जाएंगे। अगर मेरी पिन रैंक होगी तो उसके ऊपर क्या आएंगे, इंप्रेशंस आएंगे। अगर उसके ऊपर इंप्रेशंस आएंगे तो क्या होंगे, उसके ऊपर क्लिक्स आएंगे, और क्लिक्स आने से वह सभी क्लिक्स कहां पर मूव होंगे, मेरे ब्लॉग के ऊपर, और मेरे ब्लॉग के ऊपर ट्रैफिक अच्छा खासा आ जाएगा। तो गाइस इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, Pinterest के अंदर सर्च की मदद से और Pinterest के खुद की मदद से आप keyword research कर सकते हैं। फिर इसको आपको कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद क्या कर देना है, आपको इससे रिलेटेड एक पिन बना लेनी है। ठीक है, पिन बनाने का प्रोसेस मैंने पहले बता रखा है, आप मेरी पिछली बार वीडियो जाकर देख सकते हैं, वहां पर मैंने बताया आप किस प्रकार पिन और बोर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।